राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज बहुत ही इजी और आसान recipe लेके आए हैं तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये recipe बहुत ही अच्छी है, छोटे बड़े सबको पसंद आएगी और मीठा जिनको बहुत ज़्यादा पसंद है वो इसे बना के आप दो चार दिन तक रख के खा सकते हैं, बच्चों को ऐसे टिफ़िन में देंगे। तो देखिए मैं बच्चों के लिए रोल बना रही हूँ, बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए। तो बस ऐसे ही बना के आप इसे बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे ऐसे खा के बड़े खुश होंगे और बहुत ही यमी है, टेस्टी है, हेल्दी भी है, बड़े इजी और आसान तरीके से बना है। अब ये कट करके दिखा देते हैं। तो देखिए लेयर बाय लेयर कैसी है, बहुत ईजी और कम सामान से बना है। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया एक कप गेहूँ का आटा है, उनको पहले छान लिए थे और जो हम कप में लिए थे उसे अच्छी तरह से दबा के बराबर कर लिए थे ताकि सारा मेजरमेंट इसी कप से लेंगे। तो आप इसे हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं तो हमने एक कप आटा डाल दिया, उसमें एक पिंच नमक डाल देंगे। जब भी कोई ऐसी recipe बनाते हैं तो उसमें थोड़ी सी नमक ज़रूर डालते हैं। तो बस एक पिंच नमक डालेंगे। यहाँ पर आधा चम्मच हमने सौंफ ले ली है और आठ दस काली मिर्च ले ली हूँ और इनको मोटा मोटा कूट लूँगी। इनका पाउडर नहीं डालेंगे, इन्हें मोटा मोटा डालेंगे। तो देखिए इसे मोटा मोटा कूट ली है। ये जब हम खाएंगे, जब हमारे मुंह में आएगी ना तो बहुत ही अच्छी लगती है, कहीं मीठी कहीं अच्छी हल्की सी तीखी, तो ये टेस्टी लगती है, इसीलिए हम इसमें डाले हैं। एक चम्मच घी डाल देंगे, दो चम्मच नारियल का पाउडर डाल दिए हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और हमने यहाँ पर एक कप आटा लिए थे तो उसी कप से हमने आधा कप चीनी डाले हैं। कप छोटा वाला है और इसी से हमने अच्छी तरह से मिला देंगे सारी चीज़ को, ताकि सारे चीज़ आपस में इक्वल मिल जाए। क्योंकि बाद में जब हम इसमें दूध पानी डालेंगे तो ये कहीं कहीं लम्स पड़ जाती है तो अच्छी तरह से मिल नहीं पाएंगे, इसीलिए पहले सूखे में ही इन्हें अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि अच्छे से मिल जाए। ये हमने जो घी है आप डाल सकते हैं या तेल, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। लेकिन घी से जो recipe बनेगी बहुत ही यम्मी बनेगी। आप यहाँ पर पानी का यूज कर सकते हैं या दूध का, लेकिन दूध से बनाएंगे तो टेस्टी बनेगी। अगर आपके पास दूध है तो आप दूध से बनाइए, वरना आप इसे पानी से भी बना सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर पानी नहीं डाले, हमने यहाँ पर दूध लिए हैं। तो एक कप आटा था तो उसी हिसाब से एक कप दूध यहाँ पर लगे थे। तो देखिए मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी, तो अब यहाँ पर हमने तीन चार चम्मच और दूध डाल देंगे और इन्हें थोड़ी सी पतला करेंगे। हल्के हल्के हाथ से अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप चम्मच बिस्कर या हाथ से जैसे चाहे वैसे मिला लीजिए। तो देखिए यहाँ पर पतला हो गया। अभी चीनी अच्छी से मिली नहीं है, जब चीनी अच्छी से मेल्ट हो जाएगी तो वो चीनी भी थोड़ी सी पतली करेगी रेस इसको। तो चीनी जब घुलती है थोड़ी पानी छोड़ती है, तो जब भी चीनी पानी छोड़ेगी तो भी थोड़ी सी पतली हो जाएगी। बस अब यहाँ पर तैयार है। अब इनको हम ढक देंगे दस मिनट के लिए।
पाँच दस, पाँच मिनट या दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो देखिए आपको दिखा देते हैं, दस मिनट के बाद देखिए और थोड़ी सी और भी पतली हो गई, चीनी इसमें मेल्ट हो गई है। इसीलिए हमने छोड़ दिया कि आटा जो है थोड़ी सी फूल जाएगी और चीनी अच्छी तरह से मिल जाएगी। अगर आपको जल्दी बनाना है, फटाफट से बनानी है तो आप यहाँ पर पीसी चीनी यूज कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा पाँच दस मिनट रख देंगे तो जो आटा है वो अच्छी तरह से फूल जाएगी और जितने भी हम सामान डाले हैं वो अच्छी तरह से सबका आपस में टेस्ट अच्छी से मिल जाएगी। अब आप ऐसे बना सकते हैं, लेकिन हमने इसमें थोड़ी सी food कलर डाल दी है, क्योंकि food कलर डालने से थोड़ी सी देखने में चीज़ें बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। तो हमने थोड़ी सी इसमें एक पिंच food कलर डाल दिए हैं और इन्हें अच्छी तरह से मिला लिए हैं। तो बस अब तैयार है, अब चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने गैस पे एक फ्राई पैन रख दिया, आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं इजी तरीके से। हमने एक फ्राई पैन ले ली, उसमें हमने आधा चम्मच तेल लगा दी पूरे में और इन्हें थोड़ा सा डाल के इसे अच्छी तरह से फैला देंगे करछी से। आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं तेल डाल के। इसे पकने में दो दो मिनट लग रहे थे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा था। तो देखिए हमने इसे टर्न कर दिए हैं, देखिए कितनी जालीदार बनी है। और तेल अगर आप ऐसे डिप करके खा सकते हैं तो आप पूरे तेल में डाल के पकौड़ों की तरह फ्राई कर सकते हैं छोटे-छोटे। लेकिन जो ऑयल ज़्यादा नहीं पसंद करते उनके लिए ये रेसिपी है। आप इसे तवे पे या फ्राई पैन पर बना सकते हैं। तो देखिए हमने एक बना लिए हैं और दोबारा हमने इसे दूसरी बार भी डाल दिए हैं और इन्हें भी ऐसे छोड़ देंगे एक मिनट के लिए। इसके बाद इन्हें टर्न कर लेंगे। तवे पर बनाना इजी होता है, ये थोड़ा सा बंद है, कवर में है तो इसलिए थोड़ी मुश्किल हो रही है। तवे पर होती है तो बड़ी आसानी से बन जाती है, लेकिन अगर आपके पास नॉनस्टिक की तवा है या मोटा सा लोहे का तवा है तो आप उस पर ज़रूर बना ले, बना सकते हैं। लेकिन हमने इसे फ्राई पैन में बनाया है तो देखिए ऐसे आसान तरीके से फटाफट से दो दो मिनट के अंदर बन जा रही थी। और देखिए कितनी जालीदार और कितनी अच्छी बनी। आप इसे रोटियों की तरह बड़ा बड़े भी बना सकते हैं, लेकिन फ्राई पैन में बड़े नहीं बन पा रहे थे, छोटे छोटे हम बनाए हैं। तवे पर बड़े बन, बड़े आसानी से बन जाते हैं। देखिए हम मोड़ दे रहे हैं फिर भी नहीं टूट रही, कितनी सॉफ्ट है, कितनी यमी बनी है। एक कप आटा से हमने सोलह सतारह बन गए थे, क्योंकि हमने छोटे बनाए थे। आप यहाँ पर बीच में कुछ भी डाल के रोल कर सकते हैं या मलाई डाल दीजिए, कोई और भी कुछ है तो उसमें डाल के आप इसे रोल बना सकते हैं। लेकिन हमने सिंपल सी नारियल के पाउडर थे उनको डाल के अच्छी तरह से रोल कर दिए, क्योंकि हमारे बच्चों को ये नारियल जो होता है बहुत ही पसंद होती है, इसीलिए हमने उस उनको थोड़ी सी रोल करके टिफ़िन में पैक कर दिए थे, lunch के लिए दिए थे।
तो देखिए कितनी है ना, कितनी आसान और कितनी यमी बनी, आटे से बनी है, बहुत ज़्यादा तेल घी नहीं भी लगा है और बनाना भी आसान है। तो आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी, बहुत ही यमी लगेगी। मीठा तो तरह तरह के बनते हैं, लेकिन आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइए, बच्चों को टिफ़िन में दिए, घर में ऐसे ही खाइए। तो है ना कितना बनाना आसान। और गेहूँ के आटे से बनाए हैं तो बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी, आप दो की जगह चार खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं लगा, इसीलिए हमने नॉन स्टिकी में बनाए हैं। तो आप भी एक बार बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, हमारे youtube channel को subscribe.